क्या आप जानते हैं कि रेलवे की पटरियों के किनारे बने बोर्ड सिग्नल्स का क्या मतलब होता है? आइए जानते हैं इन सिग्नल्स के बारे में हमारी वीडियो में आगे। देखिए, रेलवे में सफर करते वक्त आपके सामने अक्सर कई साइन बोर्ड आते होंगे। इनमें से कई बोर्ड में स्टेशंस का नाम लिखा होता है, लेकिन कुछ सिग्नल ऐसे होते हैं जिसे ज्यादातर यात्री जानते ही नहीं। उनमें से एक बोर्ड है सीफा, जो हिंदी में लिखा होता है, और इंग्लिश में WL का बोर्ड जो पीले रंग के बोर्ड में लिखा होता है। इसमें WL का मतलब विसल लेवल क्रॉसिंग होता है। वहीं दूसरी ओर हिंदी में लिखे सीफा का मतलब होता है सीटी बजाओ फाटक। अब सवाल ये आता है कि आखिर ये बोर्ड किसके लिए मौजूद होता है? तो आपको बता दें कि पीले रंग के बोर्ड में लिखा सीफा और WL train loco pilot के लिए होता है। ये साइन बोर्ड लोको पायलट को सिग्नल देता है कि इस एरिया में पहुंचते ही लोको पायलट ट्रेन का हॉर्न बजाना शुरू कर दें। वहीं आपको बता दें कि ये बोर्ड आमतौर पर रेलवे क्रॉसिंग के 250 से 300 मीटर के आसपास लगा होता है। लेकिन आखिर ये बोर्ड पीले रंग का ही क्यों होता है? तो इसका कारण ये है कि पीला कलर काफी ब्राइट होता है और ये दूर से दिखाई देता है। आप इन बोर्ड्स को विसल इंडिकेटर बोर्ड भी कह सकते हैं। क्या आप इससे पहले ये जानते थे? हमें कमेंट में लिख के जरूर बताएं। और ऐसे ही रेलवे फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल paisa live को अभी सब्सक्राइब कर लें।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.